Hello everyone, welcome back to this new session. आप सभी का स्वागत है इस नई वीडियो में। एज का चैप्टर हम आज कंप्लीट करेंगे। कुछ क्वेश्चंस आपके रह गए थे तो वो मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहला सवाल क्या दे रखा है, ratio of ages of A and B is five ratio X. A और बी की जो एज है उसका अनुपात कितना है, पाँच अनुपात एक्स है। ए जो है वो अट्ठारह साल छोटा है किससे, सी से, और नौ साल के बाद C will be forty seven year old. नौ साल के बाद जो सी की एज है वो कितनी है, फोर्टी सेवन ईयर। अब नौ साल के बाद फोर्टी सेवन का है तो प्रेजेंट एज बताओ कितनी होगी, माइनस कर लोगे है ना, कितनी हो जाएगी, थर्टी एट ईयर्स। बताओ कोई दिक्कत है क्या? ठीक है, अब सी पता चलेगी तुम्हें प्रेजेंट एज अड़तीस साल। अब देखो एक आता है इसने अट्ठारह साल छोटा है किससे, सी से, तो ए अट्ठारह साल छोटा है तो ए की एज कितनी होगी, बीस साल। बताओ कोई दिक्कत है क्या? बस अब सवाल हो चुका तुम्हारा ख़त्म। ये पाँच रेशो एक्स दे रखा है, पाँच की वैल्यू कितनी है बीस, यानी कि एक की वैल्यू कितनी है चार, तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी चार एक्स। ठीक है भाई, एक की वैल्यू चार तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी चार एक्स, यानी कि ए तो बीस साल का है और बी चार एक्स साल का है। बताओ ये बात क्लियर है क्या सभी को? इसने कहा difference between the age of A and B, A और बी की एज का अंतर, इन दोनों का अंतर लिख लो, यही होगा। वो किसके बराबर है, सी की एज के बराबर है। सी की एज कितनी है अड़तीस साल, तो four x is equal to fifty eight, X की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, यानी कि साढ़े चौदह साल हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो जो एक्स की वैल्यू है वो कितनी है, साढ़े चौदह साल। आई बात समझ में सभी को? तो डायरेक्ट कुछ नहीं करना था, एक ही एज निकल ली। ये देखा तुमने पाँच की वैल्यू कितनी है बीस, एक की वैल्यू कितनी है चार, तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी चार एक्स। इन दोनों का अंतर बराबर किसके, सी की एज के। ठीक है, चलो रिया और एबी की प्रेजेंट एज कितनी है, सम कितना है अड़तालीस साल। एबी जो है वो चार साल बड़ा है किससे, श्वेता से। ठीक है, अगर मैं एबी माइनस श्वेता करता हूँ तो वो कितना आ जाएगा चार साल, इसको ध्यान भी रखना। <coughs> अच्छा, रेशो दिया है रिया का और श्वेता की प्रेजेंट एज का कितना, चार रेशो सात। ठीक है, देखो अब रिया और श्वेता का दिया है तो जो ये इक्वेशन है ना इसे भी रिया और श्वेता में बदलो, क्योंकि तुम्हें पता है जो ए बी है ना वो क्या हो जाएगा आपका फोर प्लस एस हो जाएगा, फोर प्लस श्वेता। तो यहाँ पर ए की जगह आप क्या रख सकते हो, फोर प्लस एस रख सकते हो, जो कितना आ जाएगा फोर्टी एट। तो आर प्लस एस यानी कि रिया और श्वेता की एज का जो समय है वो कितना आ जाएगा फोर्टी फोर ईयर्स आ जाएगा। ये निकालना तुम। प्रेजेंट एज का रेशो दे रखा है चार और सात, बताओ जब दोनों का सम करोगे तो कितना आएगा ग्यारह, ग्यारह की वैल्यू कितनी आ गई चवालीस, एक की वैल्यू कितनी आ गई चार, तो एक की चार आ गई तो चार की सोलह और सात की कितनी आ जाएगी अट्ठाईस। ठीक है, अब हमें क्या बताना है, what is Abby's age two years है, वो दो साल पहले एबी की एज कितनी थी। अब बताओ एबी की एज निकाल सकते हो तुम, present age four plus S है, श्वेता कितने की, अट्ठाईस की, तो चार प्लस अट्ठाईस यानी कि बत्तीस साल की आ गई एबी की, क्या आ गई, प्रेजेंट एज आ गई। इसने पूछा है क्या दो साल पहले की, तो दो साल घटा दो इसमें से, यानी कि दो साल पहले एबी कितने साल का होगा, तीस साल का होगा। तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखो एज में रेशो वाले सवाल तो हो गए, इसके अलावा एवरेज वाले सवाल भी कुछ पेपर में पूछे जाते हैं। जैसे ये सवाल है कि पाँच साल पहले average age of P and Q was fifteen year. सबसे पहले देखो एवरेज होता क्या है, एवरेज कुछ नहीं होता भाई, सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशन, जितनी भी ऑब्जर्वेशन है सबको क्या कर दो, जोड़ दो और डिवाइड कर दो किससे, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। ये होता है हमारा क्या, एवरेज, औसत निकालना किसी भी नंबर का। ठीक है, जैसे मान लो तीन नंबर है दस बारह सोलह, इनका एवरेज निकालना है तो तीनों को जोड़ो, सम सम करोगे तो कितना आएगा अड़तीस, डिवाइड कर दो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, कितनी संख्याएं हैं, तीन संख्याएं हैं, तो एवरेज आपका कितना आ गया अड़तीस बटे तीन। तो ये आपका क्या होता है, एवरेज होता है। ठीक है, अब देखो ये सवाल कैसे करेंगे। पाँच साल पहले पी और क्यू की एवरेज एज कितनी थी, पंद्रह साल थी। ठीक है, अब देखो दो बंदे हैं पी और क्यू। ठीक है, अब हमें क्या निकालनी है, इनकी एवरेज एज दे रखी है पंद्रह, तो एवरेज तो यहाँ लिखोगे तुम पंद्रह। ठीक है, सम हमें निकालना होगा क्योंकि ये तो पता नहीं हमें, और आदमी कितने हैं दो, तो यहाँ पे क्या लिख दोगे दो, तो अगर सम जो है आपका सम कितना आ जाएगा तीस साल। तो ये तुम डायरेक्ट लिख सकते हो, मतलब अगर मैं कहूँ ना कि एवरेज एज दे रखी है पी और क्यू की पंद्रह, तो तुम बताओगे कि सर सम जो है ना वो तीस साल हो जाएगा। ठीक है, ये तुम्हें डायरेक्ट समझनी है बात। अब देखो ये पाँच साल पहले है, ये कब है, पाँच साल पहले, तीस साल, इन दोनों की एज का सम पी प्लस क्यू जो है वो कितना है मेरे प्यारे भाई, तीस है, कब, पाँच साल पहले। तो अब बताओ अगर मैं आज की बात करता हूँ, प्रेजेंट एज में इन दोनों का सम कितना होगा, तो बताओ ये भी पाँच साल बड़ा हुआ होगा, ये भी पाँच साल बड़ा हुआ होगा, यानी कि फिलहाल प्रेजेंट एज में इनकी जो एज है ना उसका सम कितना होगा, चालीस साल। तो अब तुम्हें देखो इतना काम नहीं करना, ये काम तुम डायरेक्ट कर सकते हो, कैसे वो मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ एक बार। ये देखो तुम्हें पाँच साल पहले बताया था इसने कि पाँच साल पहले क्या है, एवरेज एज इनकी इतनी है, तो हम प्रेजेंट की बात करेंगे तो तुम क्या करो, इस एवरेज में ना पाँच जोड़ दो, ये पाँच साल जोड़ दो, पंद्रह और पाँच कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। बस नंबर ऑफ पर्सन से कर दो मल्टीप्लाई, यानी कि बीस दूनी चालीस, तो तुम्हें सम पता चल जाएगा फिलहाल का, यानी कि पी और क्यू की एज का सम कितना है चालीस। जो एवरेज दे रखा है उसने, जितने साल पहले की बात करी वो साल जोड़ दो, क्योंकि आज की निकालनी है। अगर हेंस दे रखा होगा तो फिर घटाओगे, ठीक है, क्योंकि ये पिछली बात कर रखी है इसने, प्रेजेंट एज आ गई तो आएगी, तो पंद्रह में पाँच जोड़ो बीस, बीस दूनी चालीस। इतनी बात क्लियर सभी को। अच्छा, average age of P Q R, P Q R की एवरेज एज क्या है फिलहाल बीस साल, तो बीस इंटू तीन परसेंट है, तो तीनों का सम कितना आ जाएगा साठ साल। बताओ ये बात समझ में आई क्या? और ये पी और क्यू की हमने सम कब का निकाल लिया, आज का ही सम निकाल ला। तो मैंने प्यारे भाई बताओ पी और क्यू चालीस के हैं, पी क्यू आर साठ का, तो यहाँ से आर आ जाएगा, पी क्यू चालीस जब यहाँ डाल दोगे तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बीस साल आ जाएगी। इसने क्या पूछा बताओ आर की उम्र कितनी होगी दस साल के बाद।
दस साल के बाद। जब आज आर बीस का है तो दस साल के बाद कितने का होगा, तीस का होगा, यानी कि जो आर की एज है वो कितनी होगी, तीस साल। ठीक है, आगे होगी बात समझ में, कैसे एवरेज लेना है, कैसे क्या करना है। ठीक है, अब ऐसे क्वेश्चन है, फटाफट देखते जाओ। Average age of husband and wife was twenty three years at the beginning of their marriage. Husband और वाइफ, तो सम निकाल दो डायरेक्ट, दो पर्सन है, तेईस दूनी छियालीस। ठीक है, शादी के टाइम पे, at the time of marriage. अब क्या हुआ, पाँच साल के बाद उनको एक एक साल का बच्चा है। ठीक है, पाँच साल के बाद। अब देखो मैं तीनों की एज का सम लिखना चाहता हूँ, हस्बैंड की, वाइफ की और चाइल्ड की। अब पाँच साल के बाद, अब पाँच साल की अगर मैं बात बाद की बात कर रहा हूँ तो छियालीस तो इनकी एज का सम शादी के टाइम पे था, उसके पाँच साल बीते, पाँच की उम्र इसकी बड़ी होगी, पाँच साल उम्र इसकी बड़ी होगी, तो दस का आया होगा अंतर, यानी कि छियालीस, छियालीस और दस कितना होगा, छप्पन। और बच्चा कितने साल का है, एक साल का, यानी कि इन तीनों की एज का सम आज कितना होगा, सत्तावन साल होगा। बताओ ये बात सभी को क्लियर है क्या? ठीक है, चलो इतनी कहानी क्लियर होगी सभी को, तीनों की एज का सम आज कितना है, सत्तावन साल। अब देखो average age of family of three when the child was born, हमें बतानी है एवरेज एज किसकी फैमिली की जब बच्चा पैदा हुआ। ठीक है, बच्चा कब पैदा हुआ, आज बच्चा एक साल का है, तो इसका मतलब क्या है, बच्चा एक साल पहले पैदा हुआ होगा, है ना। तो अगर मैं एक साल पहले की इसकी इनकी एज की सम का बात करता हूँ तो बताओ तीनों क्या हो गए होंगे, एक एक साल छोटे हो गए होंगे सब, तो तीन घटा दो इसमें से, यानी कि तीनों जब बच्चा पैदा हुआ तीनों की एज का सम कितना होगा, चौवन साल का। देखो बच्चे की एज तो काउंट नहीं होगी, जीरो ही होगा जब वो पैदा हुआ तुरंत ही एकदम, लेकिन पर्सन तो तीन हो गए ना तुम्हारे। अब हमें क्या बताना था, इसकी एवरेज एज बतानी थी, तो एवरेज एज कैसे निकलेगी, सम कितना है चौवन, टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं तीन, तो तीन से जब तुम इसे डिवाइड करोगे तो अट्ठारह साल की आ जाएगी एवरेज एज तुम्हारी आ जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आई होगी बात सभी को समझ में। भाई ये शादी के टाइम की थी छियालीस साल के, पाँच साल बाद की बात कर रहा है तो पाँच साल ये बड़ा हुआ होगा हस्बैंड, पाँच साल वाइफ बड़ी हुई होगी, तो दस जोड़ दो छप्पन हो गया। अब बच्चा एक साल का है तो प्लस चाइल्ड करोगे तो टोटल सम कितना आ गया, सत्तावन। बस यही तुम्हें बताना था। देखो तीन साल पहले पांच मेंबर की जो है एवरेज एज कितनी थी, सत्रह। अब तीन साल पहले की बात दे रखी तो सत्रह में तीन जोड़ो डायरेक्ट, जोड़ दिया, नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं पाँच, इंटू पाँच कर दो तो तुम्हें क्या पता चल जाएगा, सम पता चल जाएगा। सत्रह और तीन बीस, बीस पंजे सौ, यानी कि सौ सम है पांचों मेंबर का। अब एक बच्चा पैदा हुआ, having been born the average age of family is same today, बच्चा पैदा होने के बाद भी जो एवरेज एज है वो क्या है, सेम है। यानी कि एवरेज एज कितनी थी पहले, सत्रह थी, अब जब बच्चा पैदा हुआ, लेकिन अब नंबर ऑफ पर्सन क्या हो गए होंगे, चेंज हो गए होंगे। तो अगर मैं सम की बात करूँ तो एवरेज सत्रह, नंबर ऑफ पर्सन कितने हो गए छः, तो सेवनटीन सिक्स जा कितना हो जाएगा एक सौ दो साल। तो प्रेजेंट में पांचों की एज का सम कितना है सौ, प्रेजेंट में छः बंदों की एज का सम कितना है एक सौ दो। तो पूछा है बताओ प्रेजेंट एज ऑफ बेबी। अब यहाँ पे ये सम किसका है, छः पर्सन का है, तो एक एक आदमी एक्स्ट्रा आ रहा है, वो कौन है, वो बेबी तो है। तो एक सौ दो में से सौ घटा दो, यानी कि जो बेबी है ना उसकी एज कितनी हो जाएगी, दो साल।
आगे बात समझ में? ठीक है, ये वो वाला बेबी नहीं है, ये बेबी वाला बेबी, छोटे वाला बेबी, ठीक है। चलो पता नहीं क्या क्या बना दिया आजकल, है ना। अब देखो अगला सवाल, average age of Ram and his two children, Ram और उसके दो बालक, ठीक है, ये मान लेते हैं पहला और ये दूसरा, इनकी जो एवरेज एज है वो कितनी है, सत्रह। अब बताओ टोटल नंबर ऑफ पर्सन तीन हो गए, तो सम की बात करूंगा मैं, तो सेवनटीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा, फिफ्टी वन ईयर्स आ जाएगा, ठीक है। सम लिखना है तुम्हें डायरेक्ट। अब इसने कहा average age of Ram's wife, Ram की वाइफ और सेम चिल्ड्रन, दोनों बच्चे वही वाले, यानी कि ये और ये, इनकी एवरेज एज सोलह दे रखी है, तो तुम फिर इनका सम लिख सकते हो, सोलह तिया पर्सन तीन है, अड़तालीस साल आ जाएगा। तो ये दो चीज़ आ गई यहाँ पर। अच्छा, इसने क्या कहा, if the age of Ram is तैंतीस ईयर, अगर राम की एज तैंतीस साल है तो बताओ पत्नी की एज कितनी। राम की एज इसने हमें दे रखी है, कितनी दे रखी है, तैंतीस, तो यहाँ पे तैंतीस रख दो तुम, तो तुम्हें क्या पता चल जाएगा, पहले और दूसरी जो बालक है उसका सम पता चल जाएगा। तैंतीस में से घटाओगे तो कितना आ जाएगा तुम्हारा, अट्ठारह यहाँ पर आ जाएगा। तो पहले और दूसरे बच्चे की एज का सम कितना है, अट्ठारह साल। अब हमें राम की वाइफ की एज बतानी है, तो इनका देखो तुम्हें दोनों का सम पता है अट्ठारह, तो ये अट्ठारह तुम यहाँ पुट कर दो, राम की वाइफ की एज आ जाएगी। राम की वाइफ की ये अट्ठारह देखो इधर माइनस होगा तो कितनी आ जाएगी, तीस साल। तो आंसर हमारा कितना हो गया, तीस साल। तो ये क्वेश्चन देखो आसान होते हैं, इनमें बस तुम्हें सम निकालना होता है तीनों की एज का, फिर वैल्यू पुट करके माइनस प्लस करके ही आंसर तुम्हारा आ जाता है, ठीक है। इनमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है, सिंपल ही क्वेश्चन ही होते हैं, ठीक है। अगला सवाल देखो, average age of a family of ten members is twenty years. दस जो फैमिली मेंबर है उनकी जो एवरेज एज है उसका एवरेज एज कितनी दे रखी है, बीस साल। तो तुम सम बता सकते हो टेन मेंबर्स का कितना हो जाएगा, दस तो मेंबर है और बीस एवरेज एज है, तो दो सौ ईयर्स हो जाएगा क्या सबका सम। ये बात तो क्लियर हो गई होगी सभी को एवरेज वाले फॉर्मूले से, क्योंकि जो एवरेज होता है वो क्या होता है भाई, sum upon total number of observation. Average दे रखा है, टोटल नंबर दे रखा है, तो मल्टीप्लाई कर दोगे क्या पता चलेगा, सम पता चलेगा, ठीक है। तो दस परसेंट का सम कितना आ गया, दो सौ साल। अब इसने कहा जो सबसे छोटा मेंबर है उसकी जो एज है वो कितनी है, दस साल है। तो बताओ एवरेज एज क्या होगी फैमिली की just before the birth of the youngest member was approximate. तो जब जो सबसे छोटा फैमिली में मेंबर है जब वो पैदा हुआ उससे पहले, तुरंत पहले बतानी है कि एवरेज एज क्या होगी फैमिली की। अब बताओ इसकी फिलहाल एज दस साल है भाई, कितनी है, दस साल। तो इसका मतलब जाहिर सी सिंपल सी कॉमन सेंस वाली बात है कि दस साल पहले पैदा हुआ होगा, है ना। अब अगर हमें दस साल पहले की एज का सम निकालना है तो वो कैसे निकलेगा, देखो दस है, दस साल पहले पैदा हुआ ये, अब मेंबर कितने टोटल दस, तो सब दस दस साल कम हुए होंगे, तो दस इंटू दस यानी कि टोटल कितने साल कम हुए होंगे, सौ साल कम हो गए होंगे अगर मैं दस साल पहले की बात करूँ तो। तो जो सम है ना वो टेन ईयर्स एगो।
वो कितना हो जाएगा, टोटल सम फिलहाल कितना है 200, और 10 साल पहले कितना कम हो जाएगा 100, यानी कि 100 साल ही रह जाएगा, ठीक है। अब इसने कहा कि बताओ एवरेज बताओ जस्ट बिफोर द बर्थ, उसके पैदा होने से पहले, पैदा होने से पहले 100 साल ही होगा उन सब का सम, लेकिन मेंबर क्या हो जाएंगे 10 है फिलहाल, तो उसके पैदा होने से पहले बताना है, तो मेंबर कितने हो जाएंगे 9, तो 100 बटे 9 आपका क्या आ जाएगा एवरेज आ जाएगा, यानी कि 11 सही 1 बटे 9 साल आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो पेपर में सवाल आ जाता है डायरेक्ट, इसको तुम कर सकते हो, ठीक है। इसे मतलब ये मन में ही सोच सकते हो तुम यहाँ से कि 200, अच्छा 100 क्या बचा 100, एक परसेंट कम हो गया तो 100 बटे 9, ठीक है। जैसे ये वाला सवाल है, 5 जो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं उनकी एवरेज एज कितनी है इतनी, तो 5 या 15 165 साल आ जाएगी आपकी, ठीक है। और the youngest member is 9 year old, जो सबसे छोटा जो आपका मेंबर है वो कितना है 9 साल का है, तो एवरेज एज बतानी है जस्ट बिफोर द बर्थ, ठीक है। तो बताओ 9 साल पहले पैदा होगा तो सबकी 9 साल कम हुई होगी एज, कितने मेंबर है 5, तो 45 साल कम होगी होगी, यानी कि जो, अ, 9 साल पहले आपकी जो सम होगा एज का वो 165 में से 45 घटा दो, यानी कि 120 हो जाएगा। अब बताओ उसके पैदा होने से पहले, अब मेंबर 5 है तो पैदा होने से पहले मेंबर कितने होंगे 4, तो अगर मैं एवरेज की बात करूंगा तो सम है 120, डिवाइड कर दो किससे 4 से, यानी कि 30 साल तुम्हारा क्या आ जाएगा आंसर, ठीक है। आज होगी बात समझ में। At present the age of A B and C together is 185 years, ठीक है। ए बी और सी की जो प्रेजेंट एज है उनका सम कितना दे रखा है वो 185 है टुगेदर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसने कहा B is twice old as A, B है ए की जो एज है उसका दुगना है, और जबकि सी जो है ना वो 17 साल बड़ा है किससे, ए से। तो इस बात को कैसे लिखोगे, C is equal to A plus 17, बताओ यही है क्या। तो बताओ ए बी सी की एज हमें बतानी है। तो देखो इस सवाल को तुम डायरेक्ट भी कर सकते हो क्योंकि हमें रिलेशन पता, बी जो है वो दुगना है ए का, तो तुम ऑप्शन देख लो ए के, भाई ए 40 है तो बी 80 होना चाहिए था, तो ये वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। ये 42 है तो 84 ये हो सकता है, अभी ये 40 है ये 80 ये भी हो सकता है, 42 दूनी 84 ये वाला ऑप्शन खत्म हो, यानी कि इन दोनों में से कोई हो सकता है। फिर इसने कहा कि जो सी है वो ए से 17 साल बड़ा है। अब देख लो जो सी है वो ए से 17 साल, देखो 17 जोड़ोगे 57, ये तो कट ही गया था वैसे भी, 42 और 17 यानी कि ये सही बैठ रहा है, और 40 प्लस 17 ये कितना होता है 57, तो ये गलत हो गया, यानी कि option number B correct answer. ये तो डायरेक्ट तरीका हो गया, पर वैसे देखो तुम्हें क्या करना है, जो ये दो दी ना इसने चीजें, इसे इसमें पुट करो, एक ही इसे मतलब टाइप में बनाओ, या तो इसे पूरे को ए में कन्वर्ट करो या बी में या सी। अब देखो बी की जगह क्या लिखा हुआ है, टू ए लिख सकते हो तुम, बी की जगह क्या लिख सकते हैं हम, टू ए लिख सकते हैं, तो लिख दो बी की जगह टू ए। सी देखो, C is equal to A plus seventeen, C की जगह क्या लिख दो, ए प्लस सेवनटीन लिख दो, हो गया काम खत्म। देखो सब ए में आ गया, तो चार ए, ये 17 उधर जाएगा माइनस में, तो कितना बचेगा 168, तो ए की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से कितनी, 42 साल। ए की एज पता चलेगी 42, तो ये सब ऑप्शन खत्म, दो ऑप्शन में से कोई आंसर होगा। अब बी आ जाएगा डायरेक्ट, क्योंकि 42 दूनी 84, तो बस बयालीस दूनी चौरासी, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सोल्व करने की जरूरत नहीं है। और ये सी में जोड़ लो तुम, ए प्लस सत्रह, बयालीस में सत्रह जोड़ लो तो इसकी सी की कितनी आ जाएगी, फिफ्टी नाइन आ जाएगी। ठीक है, तो आसानी से तुम इस सवाल को कर सकते हो। सात साल पहले average age of A B C was fifty one year. देखो सात साल पहले कह रहा तो इक्यावन में सात जोड़ के अट्ठावन कर लो इसे तुरंत, और कितने मेंबर हैं, तीन, तो जो एवरेज एज से सम आ जाएगा तुम्हारा कितना आ जाएगा, आठ या चौबीस, पाँच या पंद्रह, दो सत्रह, यानी कि A plus B plus C कितना है फिलहाल प्रेजेंट हमने निकाल लिया एक सौ चौहत्तर। ठीक है, A is three year older than B, A जो है वो बी से तीन साल बड़ा है, यानी कि A is equal to B plus three, और बी जो है वो सी से तीन साल बड़ा है, यानी कि B is equal to C plus three. Present age बतानी है ए बी सी। ठीक है, पुट कर दो भाई, या फिर ऑप्शन से चेक कर लो। तो ए की जगह कर दो बी प्लस थ्री कर दिया, इसे बी रखो, सी की जगह क्या कर दो, ये थ्री माइनस में जाएगा, बी माइनस थ्री कर दो, एक सौ चौहत्तर, तीन से तीन खत्म, तीन बी बराबर एक सौ चौहत्तर और बी बराबर तीन पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस, बी की वैल्यू तो आ गई भाई अट्ठावन। ठीक है, अट्ठावन देखो मुझे कहीं नज़र नहीं आ रहा, सिर्फ एक ही ऑप्शन में नज़र आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी, यही हमारा करेक्ट आंसर है, चेक करने की भी जरूरत नहीं है। ठीक है, बाकी यहाँ पे पुट कर लो, अट्ठावन और तीन इकसठ, ए इकसठ का आ जाएगा और बी कितना आ जाएगा, बी आपका, सी आपका कितना आ जाएगा, अट्ठावन में से तीन गए पचपन आ जाएगा, तो पचपन अट्ठावन इकसठ आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है भाई सभी को। एक जो लड़का है वो अपने पिताजी से चौबीस साल छोटा है, तो सन और फादर का जो डिफरेंस दे रखा है वो कितना दे रखा है, चौबीस साल। डिफरेंस याद रखना तुम। एंड इन टू ईयर्स, दो साल के बाद क्या हुआ, जो सन है वो क्या हो गया, आधा हो गया पिताजी का, यानी कि टू रेशो वन हो गया। अब मेरे पहले बताओ, ये लाइन बड़ी प्यारी थी, इन दोनों की एज का डिफरेंस कितना है, चौबीस साल, तो बताओ ये डिफरेंस कितना है, एक, एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चौबीस, क्योंकि डिफरेंस हमेशा क्या रहेगा सेम। दो की एक्चुअल वैल्यू निकाल लोगे अड़तालीस, इसकी एक की आ जाएगी कितनी, चौबीस, यानी कि पिताजी दो साल बाद अड़तालीस साल के होंगे, बेटा चौबीस का। इसने पूछा बताओ एज ऑफ फादर, पिताजी की एज कितनी थी, ये तो दो साल बाद की बात है, पिताजी की एज अब बतानी है, तो प्रेजेंट एज कितनी हो जाएगी, दो घटा लो इसमें से, चालीस साल हो जाएगी, यानी कि पिताजी की एज कितनी हो जाएगी, फोर्टी सिक्स। क्लियर है भाई सभी को, ईजी क्वेश्चन है, ये देखेंगे फटाफट। बस इसके बाद एक और क्वेश्चन है फिर आपका ख़त्म। देखो इसने कहा if the age of P and R added to the twice of age of Q, अगर पी और आर की एज को ऐड करा जाता है twice the age of Q, तो जो टोटल है वो बनता है कितना, अट्ठावन। ठीक है, ये बन गई इक्वेशन, इक्वेशन ही बन रही है डायरेक्ट। इसने कहा फिर age of Q and R, इसको ऐड करा जाता है किसमें, पी की एज में ट्वाइस, तो टोटल कितना आता है, साठ आता है।
और इसने फिर आगे कहा क्यू और पी की एज को जब हम ऐड करते हैं twice the age of R, तो टोटल बन जाता है कितना, बासठ। तो बताओ पी की एज कितनी हो। तो भाई देखो तीन इक्वेशन बन गई तुम्हारी, तीन तुम्हारे बन गए क्या वेरिएबल, तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल, तीनों को तुम क्या कर सकते हो, सोल्व कर सकते हो। अब तुम्हें कुछ ऐसा दिमाग लगाना है यहाँ पर कि इन दोनों को जोड़ के इसमें से घटाओ तो तुम्हारा कोई इक्वेशन आए, फिर उसको यहाँ पे पुट करके सोल्व करो, ठीक है। तो ये तुम्हारा रहने वाला है होमवर्क, क्योंकि ये तीनों इक्वेशन है, तीन तुम्हारे पास वेरिएबल है, इसको सोल्व करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आंसर, और अगर नहीं होगा तो फिर मैं इसको करवा दूंगा, ठीक है। चलो ये लास्ट क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको एक बार देख लेंगे। Age of a women is a two digit integer, जो एज है वुमेन की वो दो डिजिट इंटीजर है, तो कुछ भी हो सकती है, अब पता नहीं क्या होगी, तो मैं मान लेता हूँ एक्स वाई है, जो वुमेन की एज है वो कितनी है, एक्स वाई। अब देखो तुम नंबर लिखते हो, ध्यान से देखना, अगर मैं लिखता हूँ चौदह साल, चौदह क्या है, इंटीजर है, टू डिजिट इंटीजर है, ये बना कैसे, ये बना भाई आपका फोर इंटू आपने वन किया होगा, टेन इंटू वन प्लस, यानी कि ये वन टेंस हंड्रेड ऐसे ही डिजिट से बनता है। अगर मैं कहता हूँ थ्री डिजिट इंटीजर, अगर एक सौ एक है तो एक सौ एक कैसे लिखते हैं हम, पहले वन इंटू वन हुआ होगा, फिर टेंस होता है, जैसे जीरो इंटू टेन होता है, फिर वन इंटू क्या होता है, हंड्रेड होता है, इन तीनों का सम ही क्या होता है, ये नंबर होता है, ठीक है, वन टेंस हंड्रेड। ये आपने बहुत बच, बेसिक सी बात है, बचपन में तुम ये सारी चीज़ें लिख के आते हो, ठीक है। तो अब इसने कहा जो एज है वुमेन की वो टू डिजिट इंटीजर है, एक्स वाई मान ली हमने, तो इस एक्स वाई का एक्चुअली मतलब क्या है, टेन एक्स प्लस वाई, ठीक है भाई। इंटीजर कुछ भी हो सकता है ना, मान लो मैं कहता ये नंबर चौबीस है, चौबीस कैसे लिखा जाएगा, दस इंटू दो, एक्स की वैल्यू दो रही होगी, बीस प्लस चार चौबीस। तो गहरी बात ये है, तुम कभी एक्स वाई मान के सोल्व कर लो, कट पिट जाएगा, फिर आंसर नहीं आएगा। इसका मतलब क्या है, टेन एक्स प्लस वाई। इसने कहा अगर डिजिट को रिवर्स कर देते हैं, रिवर्स करने का मतलब वाई एक्स लिख देंगे, तो जो नया इंटीजर आया वो उसकी हस्बैंड की एज है, यानी कि हस्बैंड की एज कितनी है, वाई एक्स। वाई एक्स का मतलब क्या हो जाएगा, टेन वाई प्लस एक्स। ये बेसिक से बता रहा हूँ। उसके बाद इसने कहा जो डिफरेंस बिटवीन देयर एजेस, उन अच्छा इसने कहा जो पति है वो बड़ा है किससे, वुमेन से, मतलब अपनी पत्नी से बड़ा है। तो अब इस अब देखो डिफरेंस जो उनकी एज का डिफरेंस है, तो हस्बैंड में से क्या करोगे, वाइफ घटाओगे क्योंकि यह बड़ा है, ten Y plus X minus ten X plus Y, ये हस्बैंड की एज है, ये वुमेन की एज है। तो जो वो है ना वो इज़ वन इलेवेंथ, वो एक बटे ग्यारह है किसका, ऑफ their सम, उनकी एज के सम का, यानी कि इन दोनों के सम का। अगर मैं इन दोनों का सम लिखता हूँ तो कितना जाएगा, ग्यारह वाई प्लस ग्यारह एक्स। तो ये आपकी इक्वेशन बनी है इनडायरेक्टली। अब देखो यहाँ से ग्यारह कॉमन आ जाएगा, कट पिट के इसे सोल्व कर लेंगे थोड़ा सा, तो ये आपका नौ वाई और ये मेरे प्यारे भाई हो जाएगा माइनस के नौ एक्स बराबर एक्स प्लस वाई, कट पिट के ये आया। अभी से थोड़ा और सोल्व करो इक्वेशन को, ये उधर जाएगा टेन एक्स और ये इधर आएगा एट वाई, यानी कुल मिला के अगर मैं एक्स अपॉन वाई की बात करता हूँ तो वो चार पाँच आ गया, यानी कि एक्स की वैल्यू तो चार वाई की पाँच। तो अब यहाँ पे तुम नंबर लिख सकते हो, यानी कि वुमेन तो रही होगी पैंतालीस की और मैन रहा होगा कितने का, चौवन का। देखो अब डायरेक्ट देखो ऐसे डिफरेंस देखो, डिफरेंस जब तुम इन दोनों का डिफरेंस करोगे कि डिफरेंस कितना आएगा ग्यारह, और ये कह रहा है कि वो क्या है एक बटे ग्यारह है इन दोनों के सम का, सम करो इनका, पाँच और चार नौ निन्यानवे, तो डिफरेंस कितना आ रहा है सॉरी नौ, वो क्या कह रहा है एक बटे ग्यारह इन दोनों के सम का, यानी कि निन्यानवे। तो ग्यारह देखो इक्वेशन बैलेंस हो रही है, होनी भी थी क्योंकि तो हमने बिल्कुल सोल्व भी कर लिया। तो वुमेन की एज पैंतालीस, हस्बैंड की एज चौवन, डिफरेंस बिटवीन their age, उनकी एज का हमें क्या बताना था डिफरेंस, चौवन में से पैंतालीस घटा लो, यानी कि एज का डिफरेंस कितना आ जाएगा नौ साल। तो भाई ये है बेसिक मेथड, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, तुम इसको मतलब उससे सोल्व कर सकते हो यही आ, मान के, क्योंकि देखो टू, टू डिजिट इंटीजर है एक्स वाई, तो क्या पॉसिबिलिटीज है आपका ग्यारह तो हो नहीं सकता क्योंकि जब रिवर्स करोगे तो बड़ा होना चाहिए हस्बैंड, तो वुमेन को बारह मान लोगे तो फिर हस्बैंड इक्कीस हो जाएगा, फिर इन दोनों का डिफरेंस, तो ऐसे टाइम भी लग जाता है बहुत। तो बेसिक यही है, तुम ये इक्वेशन बना लो बेसिक से, ये पता चल जाएगा एक्स वाई, तो तुम्हारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये अच्छा क्वेश्चन था, इसको एक बार तुम सब देख लो। तो भाई ये कुछ क्वेश्चंस थे, है ना, बाकी वही सब रेशो पे रिपीट होते हैं क्वेश्चन, एवरेज के क्वेश्चन, ये सभी आपके एज में आते हैं, ठीक है। तो आई होप सभी को चीज़ें समझ में आई होंगी, तो देख लेना भाई, चैप्टर अपना कंप्लीट कर लेना और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेना, ठीक है। चलो थैंक यू एवरीवन।